तो दोस्तो नमस्कार स्वागत आपका और फिर से एक नए ब्लोग में तो दोस्तो आज का ब्लोग बहुत ही बढ़िया और जब रजस्त होने वाला है तो आप इस ब्लोग को जरूर देखिएगा तो मैं दो-ती दिन से ब्लोग नहीं अपलोट कर पा रहा था इसका में कारण और यह था कि मैं मेरा एक्जाम था और Sum TsoAc caat और चलिए वीडियो करते हैं तो मेरा नएम आजीत और आप देख रहे हैं तो चलिए ब्लोग को सुरू करते आज दो पहले आपको बता दे कि उस डॉकुमेंट में क्या का मैंने लेकर गया था और क्या मतलब प्रोसेस था कैसE मतलब चेकिंग किया गया और क्या भाव को सब कुछ बताओंगा डीटेल में अपको सबसे पहले अप लेकर जाए और हाला कि लोग बोल रहते कि रंगीन लेकर जाना एक साधा लेकर जाना तो आपको ये भी क्लियर कर दे कि admit card चाहे साधा हो या रंगीन हो दोनों में से कोई भी चल चलेगा आपके उपर है रंगीन लिकालते हैं या साधा निकालते हैं अईसा कुछ भी नहीं आप प्रिंट आउट जब निकल वाते हैं तो आपके उपर है जो मतलब लेकर जाना चाहते हैं वह आप ले जा सकते हैं और एक बात अधार कार्ड लेकर जाना है मतलब जो भी आपका ID प्रूफ है जैसे कि अधार कार्ड पेंड कार्ड निर्वाशन कार्ड जो भी आप तीनों में से कुछ भी कोई भी चीज लेकर जा सकते हैं मैं तो अधार कार्ड लेकर गया था आप अधार कार्ड देख सकते है तो और 25 नम्बर का आपका journal knowledge था और 25 नम्बर का था आपका reasoning और 25 नम्बर का mathematics था और 25 नम्बर का था आपका हिंडी तो total होगे 100 question 100 question में आपको करना अनिवार है जो कि आप कर सकते हैं हमें विश्वास है जैसे कि हमको अपने आप पर विश्वास था और आपको बता दे कि वहाँ पर checking कैसे हो रहा था यहां से जाने के बाद आप जो है कि सबसे पहले आप वहाँ पर line लगाएंगे line से line wise line मतलब आपको अंदर enter होगा और वहाँ पर checking होगा checking का process यह होगा कि सबसे पहले आपका डॉकमेंट चेक किया जाएगा यानि कि एक क्रुष आपको पूरा पूरा बौडी का चेक अप होगा जैसे कि चेक अप मतलब वह नहीं आपको देखा जाएगा आपको नकल चीट करने कि कुछ लेकर अंदर तो नहीं जा रहे हैं जैसे मोबाइल नहीं लेकर जाना है घड़ी पेर Please पेर्डकर जाना लेकर जो आइसे की अमका मतलब जी बहुत के और का पिनगर नंबर यह हो गया तो आपको याद ही होगा और इसलिए कुछा जाए कर देंगे और फिर अंदर एंटर करने के बाद आपको मतलब वहां पर फिंगर लगेगा फिंगर के बाद आपका पोटो खीचा जाएगा और अठाघर काट चेक होगा भरिफाई होगा मतलब ठम अग उठाएगा और फिर वहां से पोटो खीचा जाएगा फिर वहां से आपको कनफर्म हो जाएगा सीट मिल जाएगा कि इस सीट बापको बैठना है ज़ता है डालेंगे आपका पासवर्ड रहेगा वही और उसके पहले आपको मिलेगा रफ काफी जैसे कि एक साधा पेज आपको मिलेगा ताकि उसके अपना सवाल सॉल्व कर सकें तो दोस्तों हमारा इंफोर्मेशन कैसा लगा आप चुरू हमारे कमेंट बॉक्स में बताएगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा शेर करिएगा और कमेंट करिएगा और बिल्कुल भाईया सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना बली हो